इस वीडियो में हम Class 9 Maths के बहुपद चैप्टर का एक और Important Question करेंगे। यहाँ पर हमारे पास ये दो बहुपद दिए गए हैं और हमने इनका गुणनखंड ज्ञात करना है। तो शुरू करते हैं। तो इनके गुणनखंड ज्ञात करने की प्रोसेस में हमें जिस फॉर्मूले की आवश्यकता होगी पहले मैं आपको वो बता देता हूँ। फॉर्मूला है x square plus y square plus z square plus two x y plus two y z plus two z x. ये होता है x plus y plus z इसका होल स्क्वायर। ये फॉर्मूला हमें ध्यान में रखना है जब हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। तो सबसे पहले फर्स्ट पार्ट यहाँ पर लेते हैं। हमारे पास है 25x square plus nine y square plus nine z square minus thirty x y minus eighteen y z plus thirty x z. सबसे पहला आपको क्या चीज़ देखनी है, देखो इनमें माइनस इधर है और इधर है, यानी इसके साथ माइनस है और इसके साथ माइनस है, तो इन दोनों में क्या चीज़ ऐसी है जो दोनों में है? तो आप नोटिस करेंगे कि y दोनों में है। इसका ये मतलब हुआ कि यहाँ पर y वाला माइनस में है और बाकी दोनों प्लस में है। ये ध्यान में रखना, ठीक है, बहुत आसान है ये समझना। Y दोनों में है यहाँ पे, तो यानी y वाला माइनस में होगा। तो अब हमें क्या करना है, जो 25x square है इसको लिखेंगे हम 5x का होल स्क्वायर, ठीक है ना, 5 का स्क्वायर 25 होता है। अब यहाँ पर नाइन वाई स्क्वायर है, तो हम यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको कहा था ये माइनस होगा, तो ये होगा माइनस थ्री वाई स्क्वायर, और जो यहाँ पर ये है इसको भी हम प्लस में लिखेंगे ये। तो क्या ये आपको समझ में आ चुका है? इस तरह से हम इसको लिखेंगे, बहुत आसान है। अब सा-, अब आपको ये चीज़ फॉलो करनी है, बिल्कुल जो यहाँ पर लिखा है इसको फॉलो करके करते हुए चलना है। इतना हम लिख चुके हैं। अब इसके बाद लिखेंगे टू एक्स वाई, तो हम लिखेंगे टू, ये एक्स है और ये वाई है, ठीक, प्लस टू वाई जेड, तो ये वाई है और ये जेड है, तो ये आएगा two y z plus two z x. तो टू ये है और जेड ये है। देखो चाहे जेड एक्स लिखो या एक्स जेड लिखो, बात एक ही है, और साथ में है और एक्स है ये, तो आप इसको पलट के भी लिख सकते हो, एक्स पहले जेड बाद में, बात एक ही है, ठीक है ना। अच्छा, अब आपके मन में प्रश्न होगा कि सर ऐसे कैसे आपने ये लिख दिया, आपने तो इसको बिल्कुल देखा भी नहीं।
तो देखो, हमको इसको देखने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। अगर आप नोटिस करेंगे तो बिल्कुल आपको वैसे ही मिलेगा। अगर आप इसको सॉल्व करें तो पाँच दूने दस या तीस आपको बिल्कुल ये मिलेगा। अगर आप इसको हल करें तीन दूने छः तीन अट्ठारह बिल्कुल ये मिलेगा। और अगर आप इसको हल करें तीन दूने छः पच्चीस तीस बिल्कुल यही मिलेगा। ठीक है, लेकिन आपको माइंड में रखना है जो यहाँ पर ये फॉर्मूला है, बिल्कुल यही आपको माइंड में रखना है और इस तरह से आप इसको लिखेंगे। तो I hope आपको ये सब समझ आ गया होगा कि ये कैसे हुआ है। और अगला स्टेप तो सिंपल है, x plus y plus z इसका करेंगे होल स्क्वायर, क्योंकि राइट हैंड साइड में वही है, है ना। तो ये हो जाएगा x प्लस, तो प्लस की जगह प्लस वाई की जगह पे ये है प्लस z। अब क्योंकि गुणनखंड करने तो इसको हम दो बार लिख देंगे, तो five x minus three y plus three z और दूसरा फिर से यही लिखेंगे और ये हमारा आंसर है। ओके, तो I hope ये आपको समझ आया होगा। अब हम करते हैं इसका दूसरा पार्ट। सेकंड पार्ट यहाँ पर है और फिर से जैसे मैंने आपको कहा सबसे पहले क्या देखना होता है कि माइनस कहाँ कहाँ पर है। माइनस इधर है और इधर है, और इन दोनों में क्या चीज़ है जो दोनों में है, x दोनों में है, x इधर भी है और x इधर भी है। इसका मतलब ये हुआ कि x वाला माइनस में होगा। तो अब इसको लिखेंगे हम, फॉर्मूला की शेप बनाएंगे। तो क्योंकि ये माइनस में होगा तो ये आना चाहिए होल स्क्वायर और बाकी दोनों प्लस में रहेंगे। ठीक है, समझ आ गया। अच्छा, प्लस टू। अब देखो इसके बाद जब एक बारी आप इसको इस तरह से लिख दें, फिर इसको बिल्कुल देखने की ज़रूरत नहीं है, आपको फोकस करना है फॉर्मूले पे। तो अगर हम यहाँ पर इसको अज्यूम कर लें कि ये x है पूरा और ये y है और ये z है, तो यहाँ पर फॉर्मूले के हिसाब से टू एक्स वाई आना चाहिए। तो x है माइनस थ्री एक्स और y है four y plus two y z यानी फोर वाई एंड ये आ गया है प्लस टू जेड एक्स या एक्स जेड। आप चाहे तो x वाले को पहले लिखो और z वाले को बाद में, बात एक ही है। ठीक है, और ये हो जाएगा x plus y plus z का होल स्क्वायर जो कि राइट हैंड साइड में ये है, यानी x minus three x plus y four y का होल स्क्वायर। अब इसको हम दो बार लिखेंगे तो minus three x plus four y plus two z, एक बार ये लिखा और फिर minus three x plus four y plus two z ये है, और ये हमारा आंसर है। ओके, तो I hope आपको ये समझ आया होगा। बाकी क्वेश्चंस के वीडियोस के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में playlist चेक करें। Thanks for watching.